मुख्यमंत्री योगी जी सरकार, आपके राज्य में आपकी ही पार्टी के सदस्य ने आपका ही कानून तोड़ डाला। केंद्र सरकार ने कानून बनाया था कि कोई भी बीस हजार से ऊपर का लेन देन रजिस्ट्री से ही होगा, लेकिन मेरी छह बीघा जमीन मुझे छह करोड़ बीस लाख का लोकल चेक देकर ले ली गई। हो सके तो मेरे बच्चों को ये दिला दीजिएगा। इसके आगे और मैं क्या ही लिखूं। दोस्तों, ये शब्द उत्तर प्रदेश के कानपुर जिले के रहने वाले बाबू सिंह यादव जी के हैं, जिन्होंने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath को यह पत्र लिखा है। बाबू सिंह यादव जी अब हमारे बीच नहीं रहे। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल ठीक सुना, बाबू सिंह यादव जी ने आत्महत्या कर ली है और आत्महत्या करने के पीछे की सबसे बड़ी वजह बताई जा रही है कि बाबू सिंह यादव जी की लगभग छह बीघा जमीन के ऊपर बीजेपी के नेता ने कब्जा कर लिया है। मामला उत्तर प्रदेश के कानपुर जिले का है, जहां पर बाबू सिंह यादव जी की लगभग छह बीघा जमीन बीजेपी के नेता प्रिय रंजन आशु के द्वारा कब्जा कर ली गई है गलत तरीके से। कानपुर के बाबू सिंह यादव जी ने बीजेपी के नेता प्रिय रंजन आशु के साथ छह बीघा जमीन लगभग छह करोड़ बीस लाख रुपए में बेचने का तय किया था। पहले तो बीजेपी के नेता प्रिय रंजन आशु ने लोकल चेक देकर उनकी जमीन की रजिस्ट्री करवा ली, उसके बाद उनसे वो चेक वापस ले लिया और कहा कि कुछ दिनों में दोबारा नया चेक दे देंगे। लेकिन कई दिनों तक टाल मटोल करने के बाद भी प्रिय रंजन आशु ने उनको नया चेक नहीं दिया, जिसके बाद बाबू सिंह यादव के परिवार के द्वारा कोर्ट में इसके खिलाफ याचिका दायर की गई, शिकायत दायर की गई। मामला अभी कोर्ट में चल ही रहा था कि प्रिय रंजन आशु यानी कि भाजपा नेता ने वो जमीन किसी और के नाम कर दी, किसी और को बेच दी। और जब बाबू सिंह यादव के परिवार ने देखा कि बीजेपी के नेता ने उन्हीं की जमीन किसी और को बेच दी और उसके ऊपर प्लॉटिंग भी शुरू होने लगी, तो अपनी 6 करोड़ 20 लाख की जमीन जाते देख ये सदमा बाबू सिंह यादव बर्दाश्त ना कर सके और रेलवे ट्रैक के ऊपर जाकर अपनी जान गंवा दी। प्रिय रंजन आशु बीजेपी के नेता हैं, जिला पंचायत सदस्य हैं और 2022 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी के टिकट पर बीजेपी की तरफ से वो चुनाव भी लड़े थे। हालांकि समाजवादी पार्टी के नेता से उनको हार का सामना करना पड़ा था। भाजपा नेता प्रिय रंजन आशु के ऊपर बाबू सिंह यादव और उनके परिवार ने बेहद ही गंभीर आरोप लगाए हैं। इस पूरे मामले में बाबू सिंह यादव जी की पत्नी का क्या कहना है, जरा वो भी आप लोग सुनिए।
होटल में हमको ले गए सब लोगन को, वहाँ एक रजिस्ट्री करवाई, बोले रजिस्ट्री कर दो, तुमको चेक मिल गई 6 करोड़ की मिल गई चेक, तो कहें कि हाँ मिल गई, तो उन्होंने रजिस्ट्री करवा ली। लोकल रजिस्ट्री कम उन होटल में करवा ली ने, होटल में लोकल करवा ले 6 करोड़ की चेक दे दी ने। एक के बाद हम का तीनों जनन का होटल में बंद कर गए ये और हमरे हस्बैंड का लेके कचहरी पहुंच गए। कचहरी जब पहुंच गए तो इनसे ओरिजिनल वाली रजिस्ट्री कचहरी में करवा लें। जब कचहरी में करवाएं तो ई जब करवा ली ना रजिस्ट्री। फिर कह रहे कि वो चेक लाओ जो हम तो तुमको 6 करोड़ की चेक दी, उनको चेक हमको दे, वो चेक क्या कहते बाउंस हो जाएगी, अगर तुम लगाओगे अकाउंट में लगाओगे तो बाउंस हो जाएगी, वो चेक लोकल है। तो उस उसने पहले तो हम लोग कह रहे थे कि जब रजिस्ट्री हो गई तो चेक हमको दे, तो कह रहे नहीं चेक हम फिर से तुमको देंगे, फिर से देंगे। तो कह रहे नहीं, हम ये बोल रहे थे कि इनकी तबीयत बहुत खराब थी, तो इनको वो वहीं पर मतलब बेहोश हो गए। जब चेक छीनने लगे तो ये बेहोश हो गए। फिर वहाँ से कचहरी में हो, हम लोगों को होटल में बंद कर दी, फिर कचहरी में इनको लेके गए, फिर वहाँ इनकी रजिस्ट्री करवा ली।
कहाँ बेहोश हो गए?
इसके बाद इस पूरे मामले के ऊपर उत्तर प्रदेश की पुलिस का क्या कहना है, यह भी आप लोग सुनिए।
बीती रात लगभग साढ़े बारह बजे एक अभियोग चकेरी थाने में दर्ज किया गया है, जिसमें बताया गया कि नौ नौ तारीख को, एक दिन पहले, नौ तारीख को पाँच बजे सुबह स्वर्गीय Babu Singh Yadav हैं, जो जिन्होंने रेलवे ट्रैक पर जाकर सुसाइड कर लिया। उनकी पत्नी बिट्टन देवी ने छह व्यक्तियों के खिलाफ अभियोग दर्ज कराया है, यह बताते हुए कि हमारी ज़मीन इन लोगों ने हड़प ली थी, जिससे वो नाराज होकर के और सुसाइड कर लिए।
कितने बीघे ज़मीन है सर उनकी?
अभी इस संबंध में उन्होंने छः बीघा ज़मीन बताया, लेकिन इस संबंध में विस्तृत विवेचना करने के बाद ही सारी तथ्यों से अवगत कराया जाएगा।
कोई चेक दे के इनसे पहले फर्जी रजिस्ट्री कराई फिर कचहरी में जाके दोबारा।
इस तरह के संबंध में कोई जानकारी अभी नहीं दी गई है। उनके बयान दर्ज किए जाएंगे। अभी उनकी मानसिक स्थिति उस तरह की नहीं है, तो इसके बाद विवेचनात्मक कार्रवाई जब होगी तो उसमें ये सब चीज़ें आएंगी।
दोस्तों, उत्तर प्रदेश के अंदर yogi adityanath और उनके समर्थकों के द्वारा उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था को लेकर बहुत बड़े-बड़े दावे किए जाते हैं। ऐसा कहा जाता है कि जब से उत्तर प्रदेश के अंदर yogi adityanath की सरकार आई है, उसके बाद से उत्तर प्रदेश के अंदर से गुंडा राज पूरी तरीके से खत्म हो चुका है। लेकिन लगातार एक के बाद एक ऐसी घटनाएं उत्तर प्रदेश से आ जाती हैं जो उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था के ऊपर सवालिया निशान खड़े कर देती हैं। हो सकता है कि गुंडा राज खत्म हो गया हो, लेकिन ऐसी घटनाएं ये दिखाती है कि उत्तर प्रदेश के अंदर जो भाजपा के नेता हैं वही सबसे ज्यादा गुंडागर्दी करने का काम कर रहे हैं, लोगों की जमीनों के ऊपर कब्जा कर रहे हैं, महिलाओं की इज्जत आबरू को लूटने का काम कर रहे हैं। हम उम्मीद करते हैं कि इस पूरे मामले के ऊपर उत्तर प्रदेश की सरकार कठोर से कठोर कार्रवाई करेगी और Babu Singh Yadav और उनके परिवार को इंसाफ दिलाने का काम करेगी। मैं आप सभी लोगों से भी रिक्वेस्ट करता हूं कि इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करने का काम कीजिए, क्योंकि इन सारे मुद्दों को हमारे देश की जो गोदी मीडिया है, जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, वो उठाने का काम नहीं करेगी, क्योंकि इससे सरकार की छवि के ऊपर डेंट पड़ता है।
तो सोशल मीडिया के माध्यम से आप सभी लोग ऐसे मुद्दों को सपोर्ट किया कीजिए, ऐसे मुद्दों को शेयर किया कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इन बातों को पहुंचाया कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, यहाँ पर मेरी आईडी आप सभी लोगों को मिल जाएगी, वहाँ पर जाकर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मुलाकात करता हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।